इंडिया और इंग्लैंड की टेस्ट सीरीज का तीसरा दिन शुरू हो चुका है पहले टेस्ट के मुकाबले का, और इसमें जहां पे हम देख रहे थे कि जब TEAM INDIA ने गेंदबाजी की थी तब उनका जो स्पिन अटैक था वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव साबित हुआ था।
बिल्कुल।
उन्होंने अपनी एक अलग से ही यहाँ पे जो है इंग्लैंड के गेंदबाजों को, उनके बल्लेबाजों को बहुत ही ज़्यादा परेशान किया था। लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि जब भारतीय बल्लेबाज बैटिंग करने के लिए आए और दूसरी तरफ जब इंग्लैंड के गेंदबाज बॉलिंग करा रहे थे तब उनकी जो स्पिन अटैक था वो इतने कारगर साबित नहीं हो पाए, इतने इफेक्टिव साबित नहीं हुए, काफ़ी ज़्यादा जो है स्ट्रगल करते हुए नजर नहीं आए इंडिया के बल्लेबाज इंग्लैंड के स्पिन अटैक के सामने।
बिल्कुल।
लेकिन वहीं पे जहां उन्हें ऑलरेडी इस परेशानी का सामना करना पड़ रहा था इंग्लैंड की टीम को कि उनके गेंदबाज इतना जो है अपनी वहाँ पे छाप नहीं छोड़ पा रहे हैं, परेशान नहीं कर पा रहे हैं, इसी बीच इंग्लैंड की टीम को एक बड़ा झटका भी लग चुका है।
वही बिल्कुल। को एक बड़ा झटका लग गया। बिल्कुल बिल्कुल इंग्लैंड की टीम को एक बहुत बड़ा झटका लगा है।
हम्म।
और जैसे हम बात करा मान्या ने कि इंग्लैंड का जो स्टार्ट था बहुत ख़राब हुआ, बल्लेबाजों ने कुछ खास नहीं किया, पहले ही दिन ऑल आउट हो गए और फिर जब गेंदबाजी की बारी आई तो गेंदबाज भी कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, बहुत पिटाई हो रही है, कोई गेंदबाज ऐसा नहीं बचा है जिसकी पिटाई नहीं हो और सब सभी गेंदबाज लगभग अपनी सेंचुरी पूरी कर ली है, इतने रन उन्हें पिटाई हो गई है रनों से, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा ड्रॉबैक और बहुत नीचे चल रही है इस समय इंग्लैंड की टीम।
हम्म। हम्म।
और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा झटका भी लग चुका है इंग्लैंड के टीम को। एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी जो है वो टीम से बाहर जा सकता है, वो जो है अनफिट है, वो उसे चोटिल हो गया। हम बात कर रहे हैं jack leach की, जो कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहे थे और मान्य उन्होंने स्टार्ट दिया था इंग्लैंड को टीम, इंग्लैंड के टीम को बहुत इंपॉर्टेंट विकेट लिया था, कप्तान रोहित शर्मा को आउट किया था।
बिल्कुल।
अब वो हो सकता है कि आने वाले मुकाबले में आगे ना खेलें।
एग्जैक्टली। बिल्कुल, jack leach का यहाँ पे अगर वो चोटिल हो चुके हैं इस समय और अगर वो बाहर जाते हैं, अगर उनकी इंजरी मेजर यहाँ पे सीरियस होती है तो सबसे बड़ा झटका है, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए उनकी स्पिन अटैक वैसे ही नहीं चल रहा, लेकिन उतना एक्सपीरियंस भी कैरी नहीं करता इनका बॉलिंग यूनिट, लेकिन उसमें भी सबसे एक्सपीरियंस जो है वो jack leach ही है जिनको इंडिया की कंडीशंस में खेलने का एक्सपीरियंस है। हालांकि बॉलिंग इतनी इफेक्टिव नहीं हुई, लेकिन जो एक्सपीरियंस लेकर आते हैं वो काफ़ी किफ़ायती है टीम के लिए, वो ज़रूरी है टीम के लिए।
बिल्कुल।
लेकिन jack leach का ना होना झटका साबित हो सकता है बहुत बड़ा TEAM INDIA यहाँ पे जो है टीम इंग्लैंड के लिए। आपको बताएं तो jack leach की इंजरी के ऊपर इंग्लैंड के स्पिन बॉलिंग कोच ने भी यहाँ पे जो है एक स्टेटमेंट दी है। आपको पहले बताते हैं कि उन्होंने क्या कहा है। जीतन पटेल ने यहाँ कहा है कि कल रात यानी पहले दिन उनका घुटना फाइन लेग पर फील्डिंग के दौरान डाइव लगाते हुए जमीन से टकराया, फिर उनके साथ दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ। आपने नोटिस किया होगा कि आउटफील्ड में वह थोड़ा गेंद तक पहुंचने के लिए थोड़ा जूझते नजर आ रहे हैं, लेकिन वह वहां अड़ा हुआ है और मुझे लगा कि उसने वास्तव में बहुत बहुत अच्छी गेंदबाजी की। यह उसके लिए काफी गंभीर चोट है क्योंकि वह अब उस जिम्मेदारी के साथ मैदान पर भाग नहीं पाएगा।
उसकी चोट काफ़ी पीड़ादायक है, उसे आउटफील्ड में देखने के बाद ऐसा नहीं लगता कि उसे चोट लगी है। चोट के बावजूद गेंदबाजी करना उसके लिए शानदार रहा। मुझे भरोसा है कि वह चौथी पारी में वापसी करेगा।
बिल्कुल, जिस तरीके से मान्य जीतन पटेल ने बताया है और चोट लगने के बाद दो दिन उन्हें लगातार चोट लगा, उसके बावजूद बॉलिंग कर रहे थे, तो एक अच्छा मतलब उन्होंने टीम वर्क दिखाया, टीम के लिए लगातार लगे रहे, लेकिन वो सक्सेसफुल साबित नहीं हो पाए इंग्लैंड की टीम के लिए।
हम्म। हम्म।
और जब एक खिलाड़ी जो है वो चोटिल हो जाता है तो उस तरीके का परफॉर्मेंस भी नहीं आता है, दिक्कत होता है, तो वही दिक्कत का सामना लीच भी कर रहे हैं। और जैसा कि हम देख रहे हैं इंग्लैंड की जो परिस्थिति है अभी वो काफ़ी ख़राब है और फिर एक और झटका लगना तो मतलब बैक टू बैक उनके लिए समस्याएँ जो हैं वो खड़ी हो रही हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, अगर देखा जाए तो यहाँ पे jack leach की जैसे उन्होंने बात करी इनके स्पिन बॉलिंग कोच ने कि पहले दिन उन्हें चोट लग गई थी जब वो चौका बचाने की कोशिश करे, डाइव उन्होंने मारा और घुटने में चोट लगी थी, तब वहाँ पे जो है मैदान से वो कुछ देर के लिए बाहर भी गए थे।
बिल्कुल।
लेकिन जब दूसरे दिन का गेम हुआ तब था कि थोड़ा बहुत बेटर है तो वो वापस भी आए थे। लेकिन फिर वही हुआ जब उन्होंने फिर से जो है डाइव लगाई वहाँ पे फील्ड के दौरान बचाने की बाउंड्री कोशिश कर रहे थे, तब उनकी जो चोट थी वो और ज़्यादा बढ़ गई थी। ऐसा बताया था साथ में यहाँ पे कि उनकी चोट और बढ़ चुकी थी, सीरियस थी, कहीं ना कहीं उन्हें मना किया जा रहा था, लेकिन फिर भी एटलीस्ट भी कह सकते हैं कि एक स्पिरिट ऑफ द गेम उनके मन में है कि भाई मुझे खेलना है अपनी टीम के लिए, क्योंकि अभी टीम मेरी मुश्किलों में है।
बिल्कुल।
और वहाँ पे jack leach ने दिखाया कि मैं अभी यहाँ पे बाहर नहीं जाऊँगा, मुझे आगे कंटिन्यू करना है। हालांकि वो कंटिन्यू कर रहे हैं और अच्छा प्रदर्शन उस अकॉर्डिंगली दिखा रहे हैं इंजर्ड होने के बावजूद, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे जो बात करी गई कि उनकी चोट बढ़ चुकी है और अगर ऐसा ही चलता रहता है तो सच में उनको ना चाहते हुए भी यहाँ पे जो है मन मारते हुए उनको बाहर जाना पड़ेगा दूसरे दिन, क्योंकि उनसे ज़्यादा ओवर्स निकलवाए नहीं गए थे as compare to first day.
बिल्कुल।
तीसरे दिन भी देखना होगा कि कितनी ज़्यादा देर जो है बॉलिंग करते हैं, उनसे कितने ओवर्स निकलवाते हैं, क्या वो पूरी तरह फिट है, क्योंकि घुटने की चोट यहाँ पे लगी है तो बॉलिंग करने में भी उनको काफ़ी परेशानी होने वाली है।
और सबसे बड़ा सवाल ये रहेगा इंग्लैंड टीम के लिए कि आखिर अगर आप लीच नहीं खेल पाएंगे, अगर उन्हें ज़्यादा दिक्कत होने लगी तो उनका replacement कौन आएगा?
हम्म।
क्या एक पेसर आएगा एंडरसन के रूप में, या फिर जो चर्चाओं में थे शोएब बशीर, उन्हें वीज़ा नहीं मिल रहा था और फिर वीज़ा मिल गया है, वो आ रहे हैं और मे बी शायद पहुंच भी गए हों, तो क्या उन उन्हें रिप्लेस किया जाएगा jack leach से?
एग्जैक्टली।
तो एक बड़ा सवाल होगा ये।
एग्जैक्टली कौन रिप्लेस करेगा वो तो अब देखने वाली बात है, वो बात की बात है। खैर पहले तो ये भी है कि अभी तक अगर jack leach ही फिट हो तो ज़्यादा बेटर है कहीं ना कहीं, क्योंकि jack leach आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है यहाँ पे।
बिल्कुल। हाँ, ये तो बेस्ट ऑप्शन है।
तो jack leach का देखने वाला होगा कि वो यहाँ पे जो है वो वापसी कर पाते हैं या नहीं। बाकी इस मुद्दे पर जो है इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइए, और जाते जाते Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।